इंदोर में धोकाधड़ी के मामले लगातार बढ़ते ही जा रहे हैं। ऐसा ही एक मामला सामने आया जिसमें लाखो रुपे निवेश करवाने के नाम पर कोलकत्ता निवासी युवक को ठग लिया गया। वही इंदोर के कुछ युवक को द्वारा कमपनी में निवेश के नाम पर कोलकत्ता के निवासी फर्यादी दिपक कुमार को अपने जहासे में लेकर 20 लाख रुपे का निवेश करवाया था। वहीं आरोपी युवक को द्वारा इन्हें फोन लगा कर ये कहा गया कि आपके पर दबल हो चुके हैं आप इंदोर आकर ले सकते हैं जब फर्यादी इंदोर अपने रुपे लेने आया तो उसे इंदोर की एक होटल में रुकवाया और होटल में ही धंकी देकर 5,000,000 रुपी और नगत ले लिए वहां से फरार हो गये फिछाल फर्यादी द्वारा थाने पर एक कंपनी रिष्टर है एडवाईजरी कंपनी डेड़ बुल कंपनी और वेंचर कंपनी उनके दौरा इनको फोन पर कापी लालस दिया गया कि हम एडवाईजरी कंपनी है और आप जो भी इन्वेस्ट हमारे कंपनी के माद्धन से करेंगा मैं उसमें आपको बहुत जा तर लाग रुपे उसने हो गया है आप इन दौर आकर वो पैसा ले लीजिए जब फर्यादी इन दौर आया तो इसको एक हुटल में उन्होंने दुखवाया और वोटल में पुनहां उसको डरा दमका कर और लाले से देकर अपने कंपनी के एकाउंट में फांच लाग रुपा और अन्य दो के किलाओन पर्षन कन्जीवर्श के नहीं है फर्यादी कोलकरता पच्छे मंगाल के रहने वादे हैं और आपि इंडर में हैं डाट कंपनी आई ट्रेडवू कंपनी और बेंजर कंपनी नाम से है जिनका एड्रेस मां खिडी की नावस्टार बें अभी तो सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी ना भूले